So welcome to our YouTube channel और आज का लेक्चर कुछ अलग रहेगा। इतनी सारी चीज़ें कवर करेंगे, बस देखते जाइए। ठीक है तो आप ये मत सोचना मैं थोड़ा पुराना न्यूज़पेपर उठा रहा हूँ, लेकिन इसमें बहुत सारी चीज़ें मैं ऐसी कवर करूँगा जो न्यूज़पेपर के अंदर भी नहीं है। आज बहुत सारे फ़ील्ड के बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले जो सबसे फ्रंट न्यूज़ है, वो है government raises alert on delta plus. अब आपको पता होगा इस समय पे कोविड नाइन्टीन चल रहा है तो उसी दौरान कई सारे वेरिएंट आ रहे हैं वायरस के। सबसे शुरू में जो आया था वो कोरोना वायरस सार्स टू था, ठीक है। तो उसके बाद क्या होता है, उसके वेरिएंट बनते जा रहे हैं, यानी वो अलग अलग रूप ले रहा है, वो बहरूपिया बन रहा है। तो इसी तरीके से उसने एक रूप लिया है, रूप लिया है, उसका नाम है डेल्टा वायरस। तो जो डेल्टा वायरस है वो सबसे पहले इंडिया में फाइंड आउट हुआ था और उसको एक नेमिंग, इनका नेमिंग करने का तरीका है, तो उसको एक नाम दिया गया है B point one point six one seven point two, तो ये उसको नाम दिया गया है डेल्टा को। तो अब डेल्टा वायरस की भी म्यूटेशन हो गई है, यानी उसमें भी कुछ चेंजेस आ गए हैं और अब वो क्या बन चुका है, डेल्टा प्लस। तो ये जो डेल्टा वायरस था वो 85 कंट्रीज में फैल चुका है इस समय पे, और जो डेल्टा प्लस है वो और तेजी से अब फैलने लगेगा। अब कंसर्न क्या है, इस आर्टिकल में कहा गया है कि जो डेल्टा प्लस वायरस है वो उन कंट्रीज में ज़्यादा फैलेगा जहाँ पे वैक्सीनेशन कम हुई है। अब मैं आपको पीछे की बात बताता हूँ सारी, इनके कहने की बात होती है, कुछ भी कह दे, लेकिन असलियत में क्या है, डाल जो डेल्टा प्लस वायरस है वो ऐसा है, वो वैक्सीन इम्यून भी हो सकता है, यानी हो सकता है वैक्सीन उसके खिलाफ काम ही ना कर पाए। ये ऐसे ऐसे रूप बदल रहा है ये वायरस कि ज़रूरी नहीं वैक्सीन इसके खिलाफ काम करेगी। खुद डब्ल्यू एच ओ को ये कंफर्म नहीं है कि वैक्सीन इसके खिलाफ इफेक्टिव रहेगी या नहीं रहेगी। तो ये एक न्यूज़ थी पहली जो फॉलो अप करनी है हमें आगे भी, अगर इसके बारे में कुछ आएगा तो। तो यही है, डेल्टा क्या है, बी पॉइंट वन पॉइंट छः सौ सत्रह पॉइंट दो, और डेल्टा प्लस है उसका एक दूसरा रूप। तो डब्ल्यू एच ओ ने इस टाइम अलर्ट जारी किया है कि इससे हमें बच के रहना चाहिए। एक और आगे न्यूज़ आ रही है, उसमें कहा गया है कि हमें डेल्टा प्लस से इतना डरना नहीं चाहिए, क्योंकि जिन कंट्रीज़ में डेल्टा वायरस पहले से आ चुका है वहाँ पर पहले से ही इम्यूनिटी उत्पन्न हो चुकी है उन लोगों की बॉडीज़ में। यानी अगर मेरे को डेल्टा वायरस हुआ था तो मेरे अंदर एंटीबॉडी हो, हो चुकी है किसके खिलाफ, डेल्टा वायरस के। तो अगर मेरे, मेरे अंदर फिर से डेल्टा प्लस एंटर करने की कोशिश करेगा तो मेरे अंदर पहले से इम्यूनिटी होगी। तो कुछ तथ्य ये कह रहे हैं कि भाई इससे कोई ज़्यादा डरने की बात नहीं है। तो यही है, इनको अनसर्टेनिटी है, इनको खुद ही नहीं पता। तो अगले न्यूज़ पे चलते हैं, वो क्या है जो हम कई दिनों से कर रहे हैं, ये वाली न्यूज़ जम्मू एंड कश्मीर की न्यूज़ है, जहां पर ओमार अब्दुल्ला है, जो ओमार अब्दुल्ला जो Nationalconference एक पार्टी है वहाँ की, जो उसका हेड है ओमार अब्दुल्ला, उसने कहा है कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसको पहले क्या करना चाहिए, DELIMITATION, फिर क्या करना चाहिए, स्टेटहुड प्रोवाइड करो और फिर इलेक्शन कराओ। पहला DELIMITATION यानी पूरी यूनियन टेरिटरी को अलग-अलग सीट्स में डिवाइड करो फिर से, ठीक है, DELIMITATION होगी। उसके बाद क्या करो, इसको स्टेट का दर्जा दो और बाद में इलेक्शन कराओ। लेकिन जो मोदी गवर्नमेंट है जो दिल्ली में है वो क्या कह रही है कि पहले DELIMITATION कर लेते हैं कि सीट्स को डिवाइड कर देते हैं, पूरी यूनियन टेरिटरी को सीट्स में डिवाइड कर देंगे, फिर हम इलेक्शन कराते हैं और बाद में इसको स्टेट बनाएंगे। तो यही आपस में लड़ाई चल रही है सेंटर की और ये Nationalconference पार्टी की। तो वही मैंने यहाँ पर लिखा है कि gupkarallaince क्या कह रहा है कि पहले क्या करो आप DELIMITATION, फिर आप इसको स्टेटहुड प्रोवाइड करो, फिर इसको इलेक्शन कराओ। लेकिन मोदी सरकार कुछ उल्टा ही कह रही है। तो यही थी इसके बारे में बात। अब कुछ बात कर लेते हैं कि जब अगस्त 2019 से पहले कितनी सीट थी जम्मू एंड कश्मीर में। तब देखो जम्मू एंड कश्मीर जो आज का Jammu and Kashmir, uh, union territory है और लद्दाख यूनियन टेरिटरी है, दोनों मिलके एक थी और उसको ही कहते थे जम्मू एंड कश्मीर, जो हमारी क्या थी, स्टेट, उस टाइम पे स्टेट थी। तो उस टाइम जब जम्मू एंड कश्मीर स्टेट थी उसके अंदर थी 87 सीट्स, यानी हर एक राज्य में विधानसभा होती है, आपको पता होगा लेजिस्लेटिव असेंबली, तो उसके अंदर कुछ सीट्स होती है। तो इसी तरीके से जम्मू एंड कश्मीर में कितनी थी उस टाइम पे, 87 सीट्स थी। तो जब 2019 अगस्त में जम्मू एंड कश्मीर जो स्टेट तोड़ी गई दो यूनियन टेरिटरीज में, एक तरफ Jammu and Kashmir union territory, एक तरफ लद्दाख यूनियन टेरिटरी, तो जो 87 सीट्स थी वो डिवाइड हो गई। कैसे, 83 तो चली गई जम्मू एंड कश्मीर के पास और जो 4 सीट थी वो किसके पास, लद्दाख। तो लद्दाख को तो आप साइड कर दो। तो इस समय पर बात किसकी कर रहे हैं हम, Jammu and Kashmir union territory, यानी उस पर वहां इस समय पर कितनी सीट है, 83। वही मैंने यहाँ पर लिखा है कि 2019 से पहले कितनी थी वहां पर 87, लेकिन अब 83 कहां पर हो चुके हैं, Jammu and Kashmir union territory में, और 4 कहां पे है, लद्दाख में। वही बात लिखी है। अब, अब बात क्या हो रही है कि जब DELIMITATION होएगी जम्मू एंड कश्मीर की, DELIMITATION क्या होता है, फिर से बाउंड्री को ड्रॉ करना। एक राज्य के अंडर ही जो उसकी सीट्स थी जहां पे एमएलए बनते थे, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली बनते थे, विधानसभा के जो मेंबर चुन के जाते थे उस स्टेट में से, तो जितने इलाके पे से वो चुन के जाते थे उन इलाकों को फिर से डिवाइड किया जा रहा है। यानी पूरी Jammu and Kashmir union territory को फिर से अंदरले तौर पे, मान लो ये Jammu and Kashmir union territory है पूरा मेरी हथेली, तो अगर इसमें इतने हिस्से पर एक एमएलए राज कर रहा है, इतने पे एक एमएलए, इतने पे एक एमएलए, कहीं पर एक और एमएलए, ऐसे कोई एमएलए राज कर, राज कर रहा है, तो टोटल कितनी सीट थी उस अब यूनियन टेरिटरी में, 83। लेकिन क्या कहा गया है, जब ये लिमिट DELIMITATION होगी यानी फिर से ये सीट्स डिवाइड करी गई जाएगी, तो उस समय पर सीट कितनी हो जाएगी, 90। तो यही हमें इसमें से समझना है कि जब DELIMITATION पूरी हो जाएगी, फिर से इस यूनियन टेरिटरी को, पूरी यूनियन टेरिटरी को अलग-अलग इलाकों में डिवाइड किया जाएगा, जहां पर हर एक सीट के ऊपर एक एमएलए बनेगा, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, यानी विधानसभा का एक मेंबर। तो वो कितनी सीट हो जाएगी फिर टोटल 90 सीट्स। तो अभी एट प्रेजेंट 83 सीट्स है, लेकिन फिर कितनी होगी, 90। अब इससे मोदी सरकार को क्या फायदा?
देखिए, आपने देखा होगा इंडिया का मैप है, ऊपर की साइड क्या होता है जम्मू, और नीचे क्या है कश्मीर। यूजुअली जो 83 सीट्स है इस समय पे, उसमें ज़्यादा बोलबाला किसका है, कश्मीर का। लेकिन जो मोदी सरकार है उसकी जो ज़्यादा पहुंच है वो कहाँ है, जम्मू में। तो वो क्या कर रही है, जो DELIMITATION करेगी इस, इस यूनियन टेरिटरी की, फिर से DELIMITATION करेगी, फिर से सीट डिवाइड करेगी, तो वो जम्मू वाले इलाके को, जो ऊपर की साइड इलाका है इंडिया का, जम्मू वाले इलाके में ज़्यादा सीट कर देगी और कश्मीर में कंपैरेटिवली कम। समझ रहे हो? आज तक क्या था कि कश्मीर में सीट्स ज़्यादा थी विधानसभा के अंदर, लेकिन जब ये सात सीट बढ़ाई जाएगी, 83 से 90 की जाएगी, तो और मैक्सिमम सीट कहाँ जाएगी, जम्मू एंड जो, जो जम्मू है उस पर, और वहाँ पे किसकी डोमिनेंस है, बीजेपी की। तो यही मैंने बताया इस वाली सारी बातों में कि यहाँ पर बीजेपी को फ़ायदा हो जाएगा अगर ऐसा हुआ तो। तो इसलिए बीजेपी चाह रहा है कि DELIMITATION जल्दी से जल्दी कराए। अगली बात मैंने बताया कि एक DELIMITATION कमीशन बनाई थी जो क्या दे, देख रेख करेगी कि कैसे उस यूनियन टेरिटरी को डिवाइड करना है। तो वो बनी थी मार्च 2020 में। देखो अगस्त 2019 में क्या होता, बाइफर्केशन हो गया था, यानी टूट गई थी पूरी स्टेट दो यूनियन टेरिटरी में। और उसके बाद मार्च 2020 में क्या बना, एक DELIMITATION कमीशन, यानी जो ये देखेगी कि इस पूरी यूनियन टेरिटरी को कैसे फिर से डिवाइड करना है। तो उस DELIMITATION कमीशन को एक साल के अंदर अपनी रिपोर्ट देनी थी, यानी मार्च 2021 तक, लेकिन फिर वो दे नहीं पाई, तो उसका टाइम थोड़ा एक्सटेंड कर दिया गया। और अब कौन सा महीना चल रहा है, जून। तो अब जून के महीने महीने में उसने अपना काम पूरा कर चुकी है और उसने कह दिया हम DELIMITATION पूरी कर देंगे। लेकिन इस जो DELIMITATION की एक्सरसाइज में जो कमीशन बनी, इसमें पांच मेंबर थे, जिसमें दो थे बीजेपी के और तीन थे एनसी के, यानी Nationalconference के, जो उमर अब्दुल्ला की है। तो इसलिए ही जो बीजेपी के भी मेंबर है और एनसी के भी मेंबर है, तो इसलिए ही मेन जो पार्टीज दो है DELIMITATION में, वो कौन सी कौन सी है, एक तो बीजेपी और एक कौन, Nationalconference ऑफ उमर अब्दुल्ला। तो ये मैंने आपको बताने की कोशिश की वहां पर क्या चला जम्मू एंड कश्मीर में बिल्कुल डिटेल में। अब अगला जो एक और आर्टिकल मैं उठा रहा हूं वो है ये, इसमें आपको एक फैक्ट बताऊंगा बस मैं। इसमें कुछ न्यूज़ में ये है कि 186 करोड़ डोसेज चाहिए हमें 18 प्लस जो यूथ है उनको वैक्सीनेट करने के लिए। अब इससे मैं एक पॉइंट निकाल के ला रहा हूँ कि हमारे देश में यूथ कितने हैं। इसमें लिखा गया हमारे देश में लगभग लगभग जो यूथ कौन से होते हैं, जो 18 साल से ऊपर की उम्र के हो, तो कितने यूथ है हमारे देश में इस समय, लगभग लगभग 93 करोड़। तो वही मैंने बताया आपको कि अगर 93 से 94 करोड़ पीपल हमारे यहाँ यंग है, यंग नहीं मीन्स अडल्ट है, 18 प्लस है, तो उनको वैक्सीनेट करने के लिए लगभग कितनी करोड़ वैक्सीन चाहिए, 186। भाई डबल कर दो, 94। यही मैंने यहाँ पे एक फैक्ट के तौर पे लिखा है। तो इसमें कुछ ज़्यादा इतना कुछ था नहीं, बस ये बताना था मेरे को आपको। फिर एक न्यूज़ दी गई है कि गुलेरिया ने ये कह दिया है कि जो हमने एक रिपोर्ट तैयार की है वो इंट्रीम है, यानी वो फाइनल नहीं है। अब रिपोर्ट किसके रिगार्डिंग है? जब अभी दिल्ली में क्या हुआ था, थोड़े दिन पहले ऑक्सीजन की कमी हो गई थी, तो उस समय पर सुप्रीम कोर्ट ने फिर एक, एक, एक कमीशन बनाई थी, यानी एक, एक ग्रुप बनाया था पाँच मेंबर्स का, और उन ग्रुप को ये डिसाइड करना था कि क्या जो दिल्ली ने डिमांड करी थी ऑक्सीजन की वो फिजिबल थी या नहीं, क्या उसने गलत तरीके से केजरीवाल ने दिखाया था कि ऑक्सीजन ज़्यादा चाहिए या नहीं। तो इस जो कमीशन ने रिपोर्ट दी है, जिसके हेड रणदीप गुल-, गुलेरिया है, रणदीप गुलेरिया कौन है इस टाइम? एम्स के डायरेक्टर हैं। तो उन्होंने क्या कहा है कि दिल्ली ने अपने आप को एग्जगरेट करके दिखाया था, यानी बढ़ा चढ़ा के ऑक्सीजन डिमांड के लिए कहा था। लेकिन इसी कमीशन का एक और मेंबर है, उसने रिपोर्ट में कहा है कि ऐसा कुछ नहीं है, दिल्ली की जो डेली रिक्वायरमेंट थी वो उस समय पे बढ़ गई थी, यानी आपस में इनका मतभेद है। लेकिन ये जो रिपोर्ट आई है इसने कह दिया फिर कि ये इंट्रीम है, यानी ये फाइनल नहीं है, अभी हम इस पे देखेंगे और क्या चलेगा आगे। तो ये थी ये। अब नीचे एक रिप-, एक और न्यूज़ है, वो है कि भाई जो आर्मी का जो फ्लाइंग फ्लीट होता है, अ, इसको ऐसे कह लो एविएशन फ्लीट, अ, जैसे आर्मी है, हम आप जैसे आर्मी दिमाग में आता है हम क्या सोचते हैं, बंदूकें ग्राउंड पे चल रही है, आर्मी अटैक कर रही है। जैसे, अ, चाइना के साथ जो डिस्प्यूट चल रहा है या पाकिस्तान के साथ जो डिस्प्यूट चलता है, उस पे जो आर्मी होती है वो बॉर्डर पे होती है, हवा में तो नहीं उड़ती। हम ये सोचते हैं हवा में नहीं उड़ती, लेकिन नहीं, आर्मी के पास भी कुछ हेलीकॉप्टर्स होते हैं जो हवा में उड़ के ये देख रेख कर सकते हैं बॉर्डर के आसपास, तो उसको ही कहते हैं आर्मी का क्या, elevation fleet, aviation fleet. Aviation यानी जो उ-, उड़े और फ्लीट एक जत्था, ठीक है। तो इस समय पर इस न्यूज़ में क्या गया गया कि आर्मी के पास इस समय पे हेलीकॉप्टर है कौन से, एक तो चीता और एक कौन सा, चेतक। तो दो, दो दोनों हेलीकॉप्टर है वो इस समय बूढ़े हो चुके हैं, यानी 30 से 40 साल हो चुके हैं इन्हें आर्मी के पास रहते रहते। और लगभग जो आर्मी की जो फ्लाइंग फ्लीट है, यानी जो उड़ने वाले हेलीकॉप्टर है, उनमें से मैक्सिमम कौन से हैं, ये दोनों। तो अब इनका रिटायरमेंट के समय आ गया है। तो इसी पे बातचीत हुई है इसमें कि अब क्या है इस समय पर जो हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड, ये क्या है, हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड HAL, ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर आती है। और ये भारत देश की जो रिक्वायरमेंट होती है ना, जैसे आर्मी को कोई सप्लाई करनी है चीज़, इंडियन एयरफोर्स को कोई सप्लाई करनी है चीज़ बना के हेलीकॉप्टर वगैरह, तो वो कौन करता है, HAL करता है। तो इसी तरीके से HAL इस टाइम, इस टाइम पे कई सारे हेलीकॉप्टर्स भी डेवलप कर रहा है, आ, सप्लाई करने के लिए। HAL का डिपार्टमेंट जो हेड है वो कहाँ पे है, बेंगलोर में, ठीक है। यही था कि इस समय पर जो आर्मी है उसके पास 19 तो है एडवांस हेलीकॉप्टर्स और 75 है रु-, रुद्रा हेलीकॉप्टर। ये जो रुद्रा हेलीकॉप्टर है इस एडवांस हेलीकॉप्टर का क्या है, एक दूसरा रूप है। तो इतने हेलीकॉप्टर इस टाइम पे हमारी आर्मी के पास है। लेकिन अब एक और बात कर रहा है कि आर्मी को सर्वेलेंस करनी होती है बॉर्डर के पास, तो उसके लिए आर्मी ने एक, आ, अनआर्म्ड एरियल व्हीकल लिया है, यानी एक ड्रोन की तरह होता है जो अनआर्म्ड, यानी जिसमें कोई आदमी ना बैठा हो, तो उसका नाम है heron टीपी। और ये लिया किससे गया है? इसराइल से। तो इसमें इतना ही था। अब चलते हैं भाई जो इंपॉर्टेंट आज की न्यूज़ में देखना चाह रहा हूँ। अभी तक मैंने थोड़ी वो न्यूज़ कवर कर लिया जो फ्रंट पेज पे थी। अब देखो एक ये यहीं पे आ रहा है, relief for man held under UP anti conversion law, और यहाँ पे एक जिक्र किया गया है अंदर S C S T act का। अब मैं आपको आज डिटेल में बताऊंगा S C act, S C S T act क्या है, ये क्यों लागू हुआ था, कब लागू हुआ था, वो सारा कुछ हम जानने की कोशिश करेंगे अभी। देखिए भाई, एक समय था, आपने देखा होगा कि जो S C S C community है, शेड्यूल्ड ट्राइब और schedulecaste, इनके साथ बहुत प्रताड़नाएं हुई है, बहुत अत्याचार हुए पुराने समय में भी। इवन जो हमारे वेदास थे, ठीक है, जो वेद है, हमने वेद पढ़े हैं, उनमें भी, अ, वर्णन है कहीं ना कहीं कि जो, अ, schedulecaste के लोग हैं या scheduletribe के लोग हैं, उनको वेद पढ़ने का हक नहीं है। तो मेरे हिसाब से ये क्या था, पूरा एक प्रॉपर डिस्क्रिमिनेशन था। आज के दिन में अगर भारत में कोई ऐसा कानून आ जाए जो ये कह दे कि कोई एक पर्टिकुलर व्यक्ति ये किताब नहीं पढ़ सकता, तो उसको भारत के जो संविधान के आर्टिकल 15 है, no one can be discriminated based on caste, उसके अंतर्गत इलीगल ठहराया जाएगा। कि अगर कोई ये कह दे कि आप ये बुक नहीं पढ़ सकते तो भारत में अब ये इलीगल होगा। ऐसे क्यों कह सकते हो आप? क्योंकि आप डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हो कास्ट के बेसिस पे। तो आज के समय में ये नहीं हो सकता, आज के समय पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो सकती एस सी एस टीज़ के साथ में। लेकिन पुराने समय में क्या था, ये कहा गया था कि वेदास को पढ़ने का हक नहीं है किसको, एस सी एस टी को। अब भाई जो जिसको वेद का ज़्यादा ज्ञान होगा वो उनको ज़्यादा पता होगा, लेकिन मेरी बेसिक थिंकिंग में ऐसा होना चाहिए कि ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए कि एस सी एस टीज़ को अलाउड नहीं होना चाहिए वेदास को पढ़ने के लिए। क्योंकि, आ, मेरे को जहाँ तक ध्यान आ रहा है, जो सबसे पहला वेद था वो था ऋग्वेद, और ऋग्वेद के अंदर ही 10 मंडल होते थे, यानी पूरे वेद को मंडल्स में डिवाइड कर रखा था। और उस मंडल में जो लास्ट मंडल था, टेंथ मंडल, वो था पुरुष सूक्ता। पुरुष सूक्ता। तो उस पुरुष सूक्ता मंडल में ही लिखा गया है कि कैसे वर्ण सिस्टम शुरू हुआ। वर्णा सिस्टम का जिक्र कहाँ पे है? पुरुष सूक्ता मंडल में है, किसके? ऋग्वेद के। तो कहीं ना कहीं वहां से डिस्क्रिमिनेशन स्टार्ट हो गई थी, कास्ट के बेसिस पे डिफरेंसेस स्टार्ट हो गए थे। तो समय में समय चलता गया और इनके खिलाफ क्या प्रताड़नाएं, अत्याचार बढ़ते गए, ठीक है। इनको कह दिया गया, इन इस ये, अ, समाज ने कह दिया, बड़े जो ओहदे पे रहते थे उन्होंने कह दिया कि आपको कुछ पर्टिकुलर काम ही करने हैं, आप ऊंचे नहीं उठ सकते, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा अत्याचार हुए उनके खिलाफ। आपको एग्जाम्पल पता ही होंगे, बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है, आप इतने समझदार हो। तो बाद में क्या होता है, देखो भारत जब, अ, आज़ाद हुआ तो इसके खिलाफ कुछ ना कुछ करना था, क्योंकि भारत क्या बन गया, एक डेमोक्रेटिक स्टेट और यहाँ पर हम सारों, सब लोगों के राइट्स की हम देखभाल करते हैं। तो इसी बीच एक सबसे बड़ा मुद्दा जो था वो था S C S T community को कैसे प्रोटेक्ट किया जाए। तो उस समय पर एक कानून लाया गया 1955 में। देखो 1947 में आजाद हुआ और 55 में एक कानून लाए, क्या नाम था? Prevention of civil, prevention of civil rights act 1955। अब आप इससे देख सकते हो सिविल राइट्स कह रहा है ये। सिविल राइट यानी जो सिविल कौन होता है, सिविलियन हम ही होते हैं ना, आम नागरिक। तो सिविल राइट्स की प्रोटेक्शन के लिए एक राइट ले आए थे, prevention of civil rights act 1955। लेकिन ये राइट ऐसा नहीं था जो SC & ST के खिलाफ जो अत्याचार हो रहे थे उनको रोक पाए, यानी इसमें जो अत्याचार को डिफाइन किया गया था ना वो प्रॉपर तरीके से डिफाइन नहीं किया गया था। तो ऐसे ही कई सारे आईपीसी की धाराएँ भी थी जो लगती थी अगर कोई, अ, किसी दलित के खिलाफ कुछ गलत करे या उसके, उसको हम्म, धमकाए, उसको उसकी कास्ट के बेस पे डिस्क्रिमिनेट करे, तो ऐसी आईपीसी की धाराएँ भी थी, लेकिन वो इतनी स्ट्रिक्ट नहीं थी। तो इसलिए पार्लियामेंट ने आखिरी में 1989 में एक कानून लाती है, SC & ST act 1989, जिसको कहते हैं prevention of atrocity act 1989। Atrocity क्या होता है, प्रिवेंशन ऑफ एट्रोसिटी क्या है? प्रिवेंशन यानी, अ, रोकना किसी चीज को, प्रिवेंशन ऑफ एट्रोसिटी, एट्रोसिटी क्या होता है? अत्याचार। तो अत्याचारों को रोकने के लिए एक 1989 में एक कानून लाए जिसको ही SC & ST act कहते हैं या फिर प्रिवेंशन ऑफ एट्रोसिटी एक्ट कहते हैं। तो ये 1989 में लाया। तो इसके बाद से जो SC & ST कम्युनिटी के खिलाफ जो डिस्क्रिमिनेशन थी उसकी जो रेट है उसमें बहुत कम हो गया, यानी अब उतने केसेस नहीं आते उस, उसके रिगार्डिंग, क्योंकि एक स्ट्रिक्ट लॉ आ चुका है SC & ST act के रूप में। अब एक बात मैं आपको बताना चाहूंगा कि आपने अगर संविधान पढ़ा होगा, मैंने पहले क्या कहा कि आर्टिकल 15 कहता है कि आप डिस्क्रिमिनेशन कर, नहीं कर सकते कास्ट के बेसिस पे, यानी ऐसा नहीं है कि कोई उच्च कास्ट का है, भाई ऊंच नीच कुछ नहीं होता, ठीक है, ये हमारी सोसाइटी ने दिमाग में बना रखा है। लेकिन मैं एग्जांपल के तौर पे कह रहा हूं कि अगर कोई जनरल कास्ट का है और कोई एससी कास्ट कम्युनिटी से है तो आप ऐसे नहीं कह सकते कि एससी कम्युनिटी ये काम नहीं कर सकता और, अ, जनरल ये कर सकता है, ठीक है, ऐसा नहीं कह सकते। तो आप डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते कास्ट के बेसिस पे, यही था आर्टिकल 15। और जो आर्टिकल 17 है उसके दो आगे, आर्टिकल 17 क्या कहता है कि आप अनटचेबिलिटी प्रैक्टिस नहीं कर सकते इंडिया में। अनटचेबिलिटी क्या होता है? छुआछूत, यानी भाई मैं इसके हाथ नहीं लगाऊंगा, जो पहले पुराने समय में होती थी कि हम इसके गिलास से पानी नहीं पियेंगे, ये पुरानी चीजें होगी। अगर कोई ऐसा आपके साथ करे तो आप आर्टिकल्स, आपका आर्टिकल 17 आप, अ, कह सकते हो कि मेरा आर्टिकल 17 इन्फ्रिंज हो रहा है, यानी, अ, अनटचेबिलिटी यहाँ पर कहीं ना कहीं दिखाई दे रही है। तो अनटचेबिलिटी आज के समय में अलाउड नहीं है। तो आर्टिकल 17 भी इसी बात को कहता है कि अनटचेबिलिटी अलाउड नहीं है। तो फिर इन सारी चीज़ों को एक जगह पिरोने के लिए एक कानून लाया गया, उसको कहते हैं S C S T act. यानी अगर इन कम्युनिटी के खिलाफ कोई कुछ गलत बोले, गलत करे या कास्ट के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन करे तो उनके खिलाफ स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा। और वो एक्शन क्या है कि आपको सीधा पकड़ के जेल में, और वहाँ पर आपको बेल नहीं मिलेगी, एंटीसेप्ट्री बेल नहीं मिलेगी। अब एंटीसेप्ट्री एंटीसेप्ट्री बेल क्या होती है, अगर आपने सुनी हो, जैसे आप के ऊपर केस लग गया और आपको पुलिस उठाने आ गई, तो ऐसा नहीं है कि आप जेल में जाने से पहले बेल ले लोगे। एंटीसेप्ट्री बेल क्या होता है कि जेल में जाने से पहले ही आप अपने वकील को भेज के बेल लो, ठीक है, कोर्ट से। लेकिन इस कानून के अकॉर्डिंग अगर आप S C S T act के अंदर बुक किए जा रहे हो तो आप बेल नहीं ले सकते हो, it is not bailable, ठीक है, इतनी बात समझे। अब एक बात मैं इसका थोड़ा बैकग्राउंड बताता हूँ आपको, आज के समय में क्या ये सही है क्या गलत है, ठीक है। भाई सही और गलत कुछ नहीं होता, पहली बात। ये सही किस सेंस में है कि ये उनको प्रोटेक्ट करेगा जिनके खिलाफ सच्ची में कुछ हो रहा है, और ये गलत किस सेंस में है, ये गलत उस सेंस में है कि अगर किसी के खिलाफ कुछ नहीं हो रहा और वो फिर भी फे, फेक केस कर रहा है, यानी अगर कोई S C S T community से है उसके खिलाफ कुछ नहीं हुआ और वो फेक केस कर दे किसी के खिलाफ, तो यहाँ पर ये गलत है। तो सही और गलत रिस्पेक्टिव होते हैं, यानी तुलनात्मक होते हैं, कहीं पर वो सही लगता है और कहीं पर गलत लगता है। तो यही मैं इसके बारे में एग्जांपल देता हूँ। 2010 में होम मिनिस्टर अमित, अमित शाह, तो आज के समय में होम मिनिस्टर जो उस टाइम पे थे 2010 में, उसने कहा था कि जो S C S T act है इसका मिसयूज़ किया जा रहा है। और इसी तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने 2018 में कहा है, अभी लेटेस्ट 2018 में, कि आप किसी भी बंदे को एकदम से नहीं पकड़ोगे S C S T act में, ये कह दिया था। क्या थी proper line? SC said no immediate arrest should be done accused of insulting और इंजरिंग SC ST। यानी एकदम से आप किसी का इमीडिएट अरेस्ट नहीं करोगे अगर किसी ने SC ST community को इंसल्ट किया है, तो सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया था। लेकिन फिर क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट अगर कोई जजमेंट देती है तो सरकार यानी पार्लियामेंट उस जजमेंट को बदल कैसे सकती है कानून ला के अलग से। यानी किसी पुराने कानून में अगर कोई अमेंडमेंट कर दे तो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट को भी वो एक किस्म से बदल सकती है। तो उसने क्या किया फिर सरकार ने, पार्लियामेंट ने क्या किया, अपना जो S C S T act था उसमें अमेंडमेंट कर दी 2018 में, और जो पार्लियामेंट है उसने क्या कह दिया कि नहीं, कोई इन्वेस्टिगेशन करने की जरूरत नहीं किसी को पकड़ने से पहले। यानी एफ अगर किसी S C S T community ने आके कह दिया कि मेरे खिलाफ ये हुआ है तो एकदम से एफ I R दर्ज कर लो, ठीक है, और आपको अरेस्ट करने के लिए कोई ज़्यादा इन्वेस्टिगेशन करने की जरूरत नहीं है, अरेस्ट कर सकते हो। और वो जो अरेस्ट है वो वहाँ पर आपको एंटीसेप्ट्री बेल नहीं मिलेगी, यानी ऐसा नहीं है कि आपको पकड़ा और आपने अपने वकील को भेज दिया और आपको छूट मिल जाए, ऐसा नहीं होगा। तो यही था क्या हमारा S C S T act. तो मैं कहना चाहता हूँ कि ये एक्ट प्रोटेक्ट करता है दलित्स को, S C S T community को। लेकिन कहीं ना कहीं इसका मिसयूज कभी कभार किया जाता है कि इनके द्वारा, इस कम्युनिटी के लोगों के खिलाफ, इस कम्युनिटी के लोगों के द्वारा। भाई मैं सबको नहीं कह रहा हूँ, लेकिन एक्सेप्शन केसेस ऐसे होते हैं कि अपनी लड़ाई, जैसे लड़ाई पर्सनल एग्जाम्पल के तौर पे ले लीजिए, मैं और मेरा दोस्त है कोई, डिफरेंट कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं और हमारी पर्सनल लड़ाई है, हमारी पैसे को लेकर लड़ाई हो गई, और अगर कोई जो, अगर मेरा दोस्त है दलित है वो, या मैं मैं दलित हूँ अगर, और मैं किसी पे एकदम से ऐसे आरोप लगा दूँ कि भाई आपने मेरे को एस सी एस टी, मतलब मेरे को आपने डिस्क्रिमिनेट किया है, मेरे खिलाफ आपने अत्याचार किया है, मैं ऐसा आरोप लगा के आपको अगर इस कानून के अंदर पकड़वा देता हूँ तो कहीं ना कहीं ये मेरी गलती है ना। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। बाकी ये कानून बहुत अच्छा है, अगर कहीं पर समाज में S C S T community के खिलाफ कुछ हो रहा है तो वो ये इस एक्ट का यूज़ कर सकते हैं। तो आज मैंने यही कवर करने की कोशिश की है, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट ने इसको क्या कह दिया था कि ये नहीं होना चाहिए, मतलब इतना स्ट्रिक्ट नहीं होना चाहिए। तो कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट दूसरा व्यू पॉइंट साथ में ले रही थी कि कहीं ना कहीं लोग इसको मिसयूज करते हैं। अब अगली जो न्यूज़ है वो है यूएसए में, यूएसए ने कह दिया कि they will continue to help Afghanistan militarily, politically, economically. तो यही है, हमने इसको फॉलो अप न्यूज़ कह सकते हैं इसको। मैंने इसकी एक डिटेल वीडियो बना रखी है अफगानिस्तान में क्या हुआ था। तो वही हुआ है कि वहाँ पर तालिबान फिर से क्या पावर में आने लग रहा है, और जो अफगानिस्तान की सरकार है इस समय पे वहाँ का हेड कौन है, अशरफ घानी। तो अशरफ घानी कौन है, वहाँ का प्रेसिडेंट है, कहाँ का, अफगानिस्तान का। और जो जो बाइडन है वो यूएसए का प्रेसिडेंट है। इतनी बात क्लियर होगी आपको। अगली बात, जो ये प्रोसेस चल रहा है रिकन्सिलेशन का, यानी बातचीत का प्रोसेस चल रहा है जो कि एक निचोड़ निकाला जाए इस गंभीर समस्या का, उसके जो हेड है वो कौन है, अब्दुल्ला अब्दुल्ला। एक्चुअली क्या है, जो अशरफ घानी है वो इस टाइम हेड है अफगानिस्तान के, यानी प्रेसिडेंट है। लेकिन जो इनके खिलाफ प्रेसिडेंट की पोस्ट के लिए खड़ा हुआ था वो कौन था, अब्दुल्ला अब्दुल्ला। तो इस समय पे अब्दुल्ला अब्दुल्ला को क्या बना दिया गया है, इस पूरे प्रोसेस के लिए मीडिएटर किसको बनाया गया है, अब्दुल्ला अब्दुल्ला को। तो अब ये तीनों बंदे एक साथ मिले हैं, जो बाइडन, अब्दुल्ला अब्दुल्ला और अशरफ घानी, कहाँ पर, यूएसए में मिले एक साथ। और जो जो बाइडन है जो कि डेमोक्रेटिक पार्टी से बिलोंग करता है, उसने क्या कहा है इन दोनों को कि मैं आपको एश्योर करता है कि जो यूएसए है, भले ही हम अपने ट्रूप्स वहाँ से वा, वापस ले जा रहे हैं अफगानिस्तान से 11 सितंबर से पहले, लेकिन हम आपकी कंट्री में आपकी हेल्प करेंगे मिलिट्री के तौर पे, यानी आपको वेपन्स प्रोवाइड करके, ठीक है, आपको पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली, यानी पूरा सपोर्ट करेंगे अगर आप तालिबान आपके खिलाफ कुछ गलत करेगा तो। तो यही था इस न्यूज़ में आज की। और अगली न्यूज़ पे चलते हैं किसी और। एक बीच में एक आर्टिकल आ रहा है कि एक्टिविस्ट ने कहा है कि 50 डेज ऑफ वर्क बढ़ा दिया जाए मनरेगा के अंडर। अब मनरेगा, मनरेगा क्या है, महात्मा गांधी नेशनल, देखो एक एक वर्ड देखते हैं। महात्मा गांधी आपको पता ही है, नेशनल यानी राष्ट्रीय, रूरल यानी ग्रामीण, एम्प्लॉयमेंट यानी जॉब प्रोवाइड करना एक किस्म से, भाई दिहाड़ी कर रहा है कोई, एम्प्लॉयमेंट ही तो होगी, यानी वो रोजगार है, रोजगार, एम्प्लॉयमेंट गारंटीड यानी आपको गारंटीड एम्प्लॉयमेंट मिलेगी, और एक्ट यानी एक, एक कानून, ठीक है। तो ये क्या है, MNREGA, Mahatma Gandhi national rural employment guaranteed act. ये एक स्कीम थी जो 2005 में चली थी। ये एक एक्ट था जो पार्लियामेंट ने 2005 में लागू किया, जिसको अकॉर्डिंग आपको डेफिनेटली 100 डेज का वर्क प्रोवाइड किया जाएगा। यानी अगर आप गांव में रहते हो, गांव की योजना है ना, नेशनल रूरल, रूरल लिखा गया है, रूरल क्या होता है गांव, अर्बन क्या होता है शहर। तो शहर के अंदर ऐसी कोई योजना नहीं है, लेकिन गांव के अंदर क्या योजना है कि अगर आप गांव के अंदर रह रहे हो और आप काम करना चाहते हो तो सरकार की ऑब्लिगेशन है, सरकार आपको 100 डेज ऑफ वर्क प्रोवाइड करेगा इस एक्ट के अंडर। तो आपसे पूछा जा सकता है मनरेगा के अंदर कितने दिनों की इंप्लॉयमेंट प्रोवाइड की जाती है, तो 100 डेज की। और इस न्यूज़ में क्या कहा गया कि एक एक्टिविस्ट ने कहा है कि 50 दिन और बढ़ा दिया जाए, यानी 150 दिन की इंप्लॉयमेंट प्रोवाइड की जाए। उसने ऐसा क्यों कहा है? क्योंकि आज के समय में कोविड नाइन्टीन के अंदर जो माइग्रेंट्स वर्कर है, जो वापस कहाँ लौट के गए हैं, गाँव में गए हैं, वहाँ पर उनके पास काम की कमी है। तो वो क्या चाहते हैं माइग्रेंट वर्कर्स कि हमको मनरेगा का काम मिलता रहे। तो इसलिए इस एक्टिविस्ट ने कहा है कि मनरेगा में जो number of days work allot किया गया जाता है उसको बढ़ा दिया जाए। तो यही था इस वाली न्यूज़ में भाई आज, और इस पेज की हमने न्यूज़ को कवर कर लिया। आज मैं एक बड़ा आर्टिकल कवर कर लेता हूँ एक और लास्ट में, और जो बहुत इंपॉर्टेंट भी कह सकते हो आप एक पॉइंट ऑफ व्यू से, वो यही था जो हम कर रहे थे कि विजय माल्या वगैरह जो तीन बंदे थे, विजय माल्या, मेहुल चौकसी, ये कहाँ भाग गए थे? विदेश भाग गए थे भारत में फ्रॉड कर कर। और बाद में क्या हुआ, जो इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट है ईडी, ईडी क्या होता है, जो, अ, अ, मनी की, मनी, मनी यानी धन के अगर कुछ, उम, धांधली हो रही हो, कहाँ कहीं पे इलीगल ट्रेड हो रहा हो मनी का, तो उस केस में कौन, कौन इन्वेस्टिगेट करता है? इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट। ठीक है, इसके लिए मैंने एक लेक्चर ले रखा है, डिटेल उसमें है बिल्कुल कि सीबीआई कैसे अपने केसेस को आगे ट्रांसफर कर देते हैं किसको, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट को। और फिर इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट जो कि 1956 में बना था वो फिर इन्वेस्टिगेट करता है अगर कहीं पर पैसों के लेन देन में फ्रॉड हो रहा है या फिर कोई हमारे देश से पैसा लेके भाग गया। तो देखिए यहाँ पर क्या होता है, ये तीन लोग पैसा लेके भाग गए, फिर इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन चालू की। इसने क्या किया, इसने कहा कि हम इन तीन, तीनों बंदों को एक्सट्रीडेट करेंगे। एक्स्ट्राडेट क्या होता है, विदेश से इनको वापस खींच के लाएंगे अपने देश में और इनके ऊपर एक कानून लगाएंगे, कौन सा, prevention of money laundering act. तो prevention of money laundering act एक पार्लियामेंट ने एक्ट बनाया था 2002 में, और इसके अकॉर्डिंग क्या होता है कि अगर किसी ने मनी लॉन्ड्रिंग की है यानी पैसों की धांधली करी है, भारत से पैसा लूट के भाग गया है और, उम, इलीगल यूज़ किया है गवर्नमेंट के पैसे का, तो उसके खिलाफ आप एक एक्ट लगा सकते हो, prevention of money laundering act. तो ये 2002 में पास किया गया था। अभी देखिए क्या होता है, फिर एक और एक्ट है, कौन सा, Fugitiveeconomicoffendersact 2018। अब फ्यूगेटिव क्या होता है, फ्यूगेटिव होता है भगोड़ा। देखो इंग्लिश का भी एक वर्ड सीख गए आप, Fugitiveeconomicoffendersact, यानी कोई भगोड़ा है जो पैसे के मामले में जो भगोड़ा है उसके खिलाफ एक कानून लाया गया 2018 में, जिसके अकॉर्डिंग क्या है कि अगर कोई व्यक्ति 100 करोड़ रुपए से ज़्यादा का घपला करके भारत से बाहर भाग जाता है तो उसके खिलाफ हम क्या करेंगे, उसकी सारी प्रॉपर्टी को सीज कर लेंगे। यानी भारत सरकार को ये अधिकार है कि अगर कोई फ्रॉड करके बाहर भाग जाता है तो उसकी प्रॉपर्टी को सीज कर ले। तो अभी क्या हुआ है, मेहुल, मेहुल चौकसी, विजय माल्या, ये सारे क्या फ्रॉड करके बाहर भाग गए हैं। तो इस कानून को यूज़ करते हुए, Fugitiveeconomicoffendersact को यूज़ करते हुए ईडी ने क्या किया है, उनकी प्रॉपर्टीज को सीज कर लिया है। सीज यानी सारी प्रॉपर्टी किसकी हो चुकी है, ईडी की। और अब ईडी उस प्रॉपर्टी को बेचे कुछ ही करे। तो इसी तरीके से ईडी ने कहा क्या, क्या कहा है इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने कि हम इस प्रॉपर्टी को बेच के लगभग लगभग 18,000 करोड़ रुपए बैंकों को ट्रांसफर करेंगे, क्योंकि बैंकों से लोन लिया था ना इन तीनों बंदों ने, मेहुल चौकसी ने, विजय माल्या ने और नीरव मोदी ने। इन तीनों ने किससे लिया था, बैंक से मोल लोन लिया था। वो कितना लिया था, लगभग लगभग 22,000 करोड़। तो यही मैंने लिख रखा है, 22,000 करोड़ लोन लिया था। और वापस कितने करोड़ देने की बात कह रहा है ईडी इनको, बैंक्स को 18,000 करोड़। ईडी यानी इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट। और ये पैसा कहाँ से इकट्ठा करेगा, ये जो यहाँ पर प्रॉपर्टी सीज किया है इस प्रॉपर्टी को बेचकर पैसा इकट्ठा करेगा। लेकिन एक सबसे बड़ा इशू क्या है कि ईडी ने ये कह तो दिया कि मैं 18,000 करोड़ बैंक को दूँगा, लेकिन क्या इनकी प्रॉपर्टी बिक पाएगी? देखिए आपने सुना होगा विजय माल्या की काफ़ी सारी प्रॉपर्टी बेचने की कोशिश कर रही है ईडी बहुत पहले से, लेकिन वो बिक नहीं पा रही क्योंकि लोग खरीदना नहीं चाहते उसकी प्रॉपर्टी को। तो यही एक केस चल रहा है कि ईडी ने कह तो दिया कि मैं साढ़े अट्ठारह हज़ार करोड़ रुपए दे दूँगी बैंक को, लेकिन ईडी इतने महँगे में कैसे बेचेगी इनकी प्रॉपर्टी को। तो यही एक इशू यहाँ पे चल रहा है कि जो भगोड़ों की प्रॉपर्टी है वो लोग इतने हाई रेट में खरीद नहीं रहे, ठीक है, क्योंकि उनकी कंपनी की जो वैल्यू है वो गिर चुकी है और कोई नहीं चाहता कि उनकी कंपनी के शेयर खरीदे या फिर उनका, उनकी कंपनी का माल खरीदे। तो ये बात हो गई। अब इशू क्या है हमारे, अ, banking सिस्टम में, इस समय पर हमारे banking सिस्टम में 10 लाख करोड़, अब देखो कितना बड़ा नंबर है, 10 लाख करोड़, इतने क्या है एनपीए यानी नॉन परफॉर्मिंग एसेट, यानी जो पैसा बैंकों ने लोन पे दे दिया लेकिन उनके पास वापस नहीं आया, जिसको बैड लोन भी कह सकते हो। तो हमारे पास बैंकों के पास 2022 के एंड तक कितना बैड लोन हो जाएगा, 10 लाख करोड़, यानी इतना पैसा बैंक दे चुके हैं लेकिन उनका वो घपलेबाजी में चला गया पैसा। तो उन्हीं पैसे में से यानी 10 लाख करोड़ में से लगभग लगभग 22,000 करोड़ किसने किया है, इन तीनों बंदों ने किया है फ्रॉड। तो यही बात थी इसमें। अभी फ्रॉड होते क्यों है, क्योंकि जो हमारे बैंक्स हैं मैक्सिमम जो पैसा प्रोवाइड करते हैं वो है public sector banks. Public sector bank यानी जो गवर्नमेंट के अंदर काम करते हो। अब गवर्नमेंट के अंदर जो काम करेगा बैंक, आपको पता ही वो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस में रहेगा, यानी सरकार की ताकत उस पर बैंक पे रहेगी। तो वो बैंक किन को लोन देगा, जो सरकार के चहेते व्यक्ति होंगे। जैसे आज के समय पे कौन है, रिलायंस।
तो रिलायंस को अगर लोन चाहिए सरकार से, वैसे उस पर खुद पैसा है, लेकिन अगर उसको पैसा चाहिए बैंकों से तो क्या है, सरकार प्रेशर बना सकती है अपने पब्लिक सेक्टर बैंक्स पे कि आप इनको पैसा दे दो, बजाय कि ये देखते हो कि वो पैसा लगाएंगे कहाँ। तो सबसे बड़ा जो फ्रॉड है इंडिया में क्या है कि आप ये नहीं देखते कि बिजनेस मॉडल क्या है, जहां पर आप पैसा दे रहे हो वो पैसा यूज कहाँ करेगा, आप बस पैसा दिलवा देते हो क्योंकि आप सरकार में बैठे हो, आपका कंट्रोल पब्लिक सेक्टर बैंक्स पे है, जो कि इंदिरा गांधी ने 1969 में क्या करे थे, नेशनलाइज्ड, यानी कुछ बैंकों को इंदिरा गांधी ने 1969 में नेशनलाइज कर दिया था, यानी वो भारत सरकार के हो चुके हैं और वो भारत सरकार के जो बैंक है वो लोन प्रोवाइड कर देते हैं किसको, उन बंदों को जो पार्टी के इन पार्टी के चहीते होते हैं, जैसे आज के समय में रिलायंस। तो यही मैंने बना, बताने की कोशिश की है कि नॉन परफॉर्मिंग असेट क्यों बढ़ रहे हैं इंडिया में, क्योंकि पैसा उन लोगों को दिया जा रहा है जो पैसा नहीं चुकाएंगे। जैसे यहाँ पर क्या हुआ, माल्या को पैसा तो दिया गया था किसी और प्रोजेक्ट के लिए, लेकिन उसने उस पैसे को यूज कहीं और पे कर दिया जहां से वो पैसा वापस आना नहीं था। तो ये बात हो रही है कि भाई पैसा दिया जाता है किसी और चीज़ के लिए, यूज़ कहीं पे हो जा-, हो जाता है। तो इन्हीं चीज़ों को हैंडल करने के लिए कि कंपनीज अगर कोई फ्रॉड कर रही है, कंपनी क्या है, इनकी कंपनी तो थी नीरव मोदी वगैरह की, इन्होंने क्या किया, बैंक से पैसा लिया। तो इन केसेस को सॉल्व करने के लिए आप सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में नहीं जाओगे, उसके लिए एक अलग से ट्रिब्यूनल बना हुआ है जिसको कहते हैं हम NCLT, national company law tribunal. National company law tribunal यानी नेशनल यानी राष्ट्रीय, कंपनी यानी कंपनी से रिलेटेड, लॉ ट्रिब्यूनल यानी जो, अ, कानून को लागू करे, ट्रिब्यूनल एक कोर्ट की तरह होता है ट्रिब्यूनल, तो उसके लिए अलग से एक कोर्ट बनी हुई है जिसको NCLT कहते हैं। और ये कोर्ट बनी किस एक्ट के अकॉर्डिंग है, Insolvency and bankruptcy code 2016। अब इतना कंफ्यूज नहीं होना है, ये क्या है, एक अलग से कोड बनाया गया 2016 में, IBC कोड जिसको कह देते हैं 2016। ये क्या है कि इसने एक, एक कोर्ट डेवलप की जिसको NCLT कहते हैं, जो अभी बताई मैंने आप, आपको। और ये कोर्ट क्या करेगी, ये संधि करवाएगी किसके बीच में, बैंक के बीच में और जो कंपनी जो फ्रॉड कर रही है या जो, जो पैसा वापस नहीं कर पा रही, तो इन दोनों के बीच में जो रेजोल्यूशन कराएगी वो कौन कराएगी, NCLT। और जो जजमेंट देगी वो कौन देगी, NCLT। यही जजमेंट देगी कि इस कंपनी को कितने पैसे देने हैं इस बैंक को, ठीक है, ये सारा ओवरव्यू देखेगी। तो जब से ये NCLT बनी है, जब से ये इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्टी कोड आता है, इंसॉल्वेंसी क्या होता है, सॉल्वेंसी क्या होता है, पैसा होना, इंसॉल्वेंसी यानी पैसा नहीं होना, यानी इन कंपनियों के पास पैसा ही नहीं रहा। और बैंक्रप्टी क्या होता है, यानी ये कंगाल हो गई, दिवाला नहीं कहते, दिवाला निकल गया इनका, दिवा, दिवालिया होगा इनका। तो इस दिवालिये के खिलाफ अगर कोई बैंक खड़ा हो जाए कि हमें पैसे चाहिए हमारे जो इस कंपनी को दिए थे, तो इन दोनों के बीच में रेजोल्यूशन कराती है NCLT। तो NCLT फॉर्म हुई थी 2016 में जब ये कोड आया था।
अब NCLT कोड आने के बाद फ़ायदे हुए हैं, क्योंकि इस रेजोल्यूशन में जब पहले चार साल तक लग जाते थे, अब विद इन फोर हंड्रेड डेज ये रेजोल्यूशन हो जाता है, यानी फ़ायदा हो चुका है अब किसको, इन बैंक्स को, ये पैसा जल्दी से रिकवर कर लेते हैं। लेकिन एक नुकसान है, NCLT के पास इस समय पे इतने केसेस आ चुके हैं कि ये ऐसा हो चुका है जैसे इंडिया में सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, जिसके पास केस के केसेस के ढेर लगे हुए हैं, यानी NCLT इतने केसेस को हैंडल नहीं कर पा रहा, और इससे क्या हो रहा है, केसेस बढ़ रहे हैं, और साथ ही साथ जो कंपनीज डिफॉल्ट कर रही थी, जो पैसा नहीं दे पा रही, उनकी वैल्यू गिर रही है, और जैसे इन कंपनीज की वैल्यू गिरेगी, इनका सामान कोई नहीं खरीदेगा। तो इसी तरीके से क्या हुआ है, जो विजय माल्या, मेहुल चौकसी, नीरव मोदी, इनके सामान कोई नहीं खरीदना चाह रहा, क्योंकि इनका केस बहुत पहले से लटका पड़ा है, इनकी कंपनी की कोई वैल्यू नहीं रह चुकी है। तो अभी एक, एक जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर क्या है कि आई NCLT फॉर्म होने का एक एडवांटेज, एडवांटेज है कि रेजोल्यूशन के लिए नंबर ऑफ ईयर्स कम लगने लगे अब, लेकिन एक डिसएडवांटेज ये है कि अब भी जो NCLT के पास केस है वो बहुत ज़्यादा भरे हुए हैं, तो किन कुछ केसेस में ऐसा होता है रेजोल्यूशन के लिए अब भी ज़्यादा समय लग सकता है। तो यही इसमें मैंने बताने की कोशिश की है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो इस सारे पेज का, ठीक है, मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा, और जो और न्यूज़ हमने कवर किया उसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो आप, ठीक है, इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लो। So I tried to cover a lot of topic. अगर आपको अच्छा लगा तो इसको शेयर कीजिए। और एक टॉपिक और रहता है, उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, जैसे कि कॉमेट्स, एस्ट्रॉइड, मेट्रॉइड्स, ठीक है, ये क्या होता है, ऐसे एक आर्टिकल, एक, एक न्यूज़ आई थी, उसके ऊपर एक अलग से बनाऊंगा सोलर सिस्टम के ऊपर। सो मुझे बताना कमेंट में कि क्या मुझे वो बनानी चाहिए या नहीं। So thank you.